Hello friends, स्वागत है आपका The Exam Tutor में। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं विजयनगर साम्राज्य के बारे में। विजयनगर साम्राज्य से संबंधित जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स होंगे उन सभी को आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इससे पहले मध्यकालीन भारत के इतिहास से संबंधित दो वीडियो मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। विजयनगर साम्राज्य, देखिए दिल्ली सल्तनत के समयकाल के बाद दक्षिण भारत में दो नए राज्यों का उदय होता है। पहला बहमनी साम्राज्य और दूसरा विजयनगर साम्राज्य। बहमनी साम्राज्य कृष्णा नदी के उत्तर में स्थित था और विजयनगर साम्राज्य जो है ये तुंगभद्रा नदी के दक्षिण में स्थित था। इन दोनों नदियों के बीच का जो क्षेत्र था उसको लेकर दोनों साम्राज्यों के बीच विवाद रहता था। दक्षिण भारत के ये दोनों ही राज्य काफ़ी प्रसिद्ध हुए। तो आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे विजयनगर साम्राज्य के बारे में। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक थे हरिहर और बुक्का, krishnadev Rai, पुष्यमित्र शुंग या भद्रबाहु। तो विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हुए हरिहर और बुक्का। ये दोनों भाई थे। हरिहर और बुक्का ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। इसके बारे में देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य का जो समय काल था ये था 1336 से 1650। देखिए जो इसका शुरुआती समय है 1336, ये एग्जैक्ट समय है, और जो 1650 जो ये इसका अंतिम समय है, इसमें मतभेद मिलता है इतिहासकारों में। ये कहीं पर 1648 मिलता है और कहीं पर 1647 मिलता है, तो ध्यान रखिएगा इसमें मतभेद मिलता है। अब देख लेते हैं मध्यकाल में स्थापित होने वाला प्रथम हिंदू राज्य विजयनगर साम्राज्य था। इसकी स्थापना हरिहर एवं बुक्का दो भाइयों ने माधव विद्यारण्य की प्रेरणा से की थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किसकी प्रेरणा से की थी? माधव विद्यारण्य की प्रेरणा से की थी। पहले इसका नाम हम्पी या हस्तिनावती था और बाद में ये विजयनगर साम्राज्य से के नाम से प्रसिद्ध हुआ। तो याद रखेंगे विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक कौन थे? हरिहर और बुक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वैदिक ग्रंथों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण निम्न में से किस काल में सक्रिय थे? चोल राज्यकाल में, गुप्त राज्यकाल में, सातवाहन राज्यकाल में या विजयनगर साम्राज्य के राज्यकाल में? तो वैदिक ग्रंथों के प्रसिद्ध भाष्यकार सायण निम्न में से किसके काल में सक्रिय थे? तो ये सक्रिय थे विजयनगर साम्राज्य के काल में। याद रखेंगे आंसर हो जाएगा डी विजयनगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य कहाँ पर स्थित है? कृष्णा नदी के उत्तर में, तुंगभद्रा नदी के उत्तर में, तुंगभद्रा नदी के दक्षिण में या इनमें से कोई नहीं। तो विजयनगर साम्राज्य जैसा कि मैंने पहले ही बताया ये कहाँ पर स्थित था? तुंगभद्रा नदी के दक्षिण में। कृष्णा नदी के उत्तर में कौन स्थित था? कृष्णा नदी के उत्तर में स्थित है बहमनी साम्राज्य। ये भी याद रखेंगे। तो विजयनगर साम्राज्य कहाँ पर स्थित था? ये था तुंगभद्रा नदी के दक्षिण में। आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर के उस पहले शासन की पहचान करें जिसने बहमनियों से गोवा को छीना। हरिहर प्रथम ने, हरिहर द्वितीय ने, बुक्का प्रथम ने या देवराय द्वितीय ने? तो हरिहर द्वितीय ने बहमनियों से गोवा को छीना था। आंसर हो जाएगा बी, हरिहर द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1526 ईस्वी में, 1565 ईस्वी में, 1576 ईस्वी में या 1586 ईस्वी में? तो तालीकोटा का युद्ध हुआ था 1565 ईस्वी में। इसके बारे में देख लेते हैं। बहमनी साम्राज्य के पांच राज्य थे, बीजापुर, गोलकुंडा, बरार, बीदर और अहमदपुर। तो इन पांच राज्यों में से एक को छोड़कर, बरार को छोड़कर शेष चारों ने 1565 ईस्वी में विजयनगर साम्राज्य पर आक्रमण किया था और इसी युद्ध को तालीकोटा का युद्ध कहा जाता है। तो तालीकोटा का युद्ध किस किस के बीच में हुआ था? बहमनी साम्राज्य की संयुक्त सेना और विजयनगर साम्राज्य के बीच में तालीकोटा का युद्ध हुआ था। और कब हुआ था? तो 1565 ईस्वी में हुआ था। तो याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा बी, सन 1565 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर के राजा krishnadev Rai ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? कुली कुतुब शाह के साथ, कुतुबुद्दीन ऐबक के साथ, इस्माइल आदिल खान के साथ या गजपति के साथ? तो विजयनगर के राजा krishnadev Rai ने गोलकुंडा का युद्ध लड़ा था कुली कुतुब शाह के साथ में। इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा। विजयनगर के राजा krishnadev Rai ने ही गोलकुंडा का युद्ध गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। गोलकुंडा में कुतुब शाही वंश की स्थापना कुली कुतुब शाह ने की थी। जब krishnadev Rai Orissa के साथ युद्ध में व्यस्त था तब कुतुब शाह ने विजयनगर साम्राज्य पर आक्रमण करने का प्रयास किया और विजयनगर vijaynagar samrajya पर krishnadev Rai और कुतुब शाह के बीच में संघर्ष हुआ और कुतुब शाही सेना पराजित हुई। जो गोलकुंडा का युद्ध था इसमें किसकी पराजित पराजय हुई? तो कुतुब शाह की पराजय हुई और krishnadev Rai विजय हुए। तो याद रखेंगे, विजयनगर के राजा krishnadev Rai ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा? तो कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था, जिसमें krishnadev Rai की जीत हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। krishnadev Rai के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? आठ मंत्री थे, आठ तेलुगु कवि थे, आठ महान सेनापति थे या आठ परामर्शदाता थे? तो krishnadev Rai के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? तो ये थे आठ तेलुगु कवि। इसके बारे में देख लेते हैं। krishnadev Rai के दरबार में आठ तेलुगु साहित्य के आठ सर्वश्रेष्ठ कवि रहते थे जिन्हें अष्टदिग्गज कहा जाता था।
इनके नाम हैं अल्लासानी, पेदन्ना, नंदी तिम्मन, भट्टू मूर्ति, धूर्जटी, मादिगिरी, मल्लन, मुदुपलक्कू, अच्चलराजू, रामचंद्र और पिंगली सूरन। याद रखेंगे, इनके नाम कभी पूछे नहीं जाते, याद रखेंगे, लेकिन फिर भी कृष्णदेव राय के दरबार में कौन रहते थे? अष्टदिग्गज, जो कि आठ तेलुगु कवि थे और श्रेष्ठ विद्वान थे किसके? तेलुगु के। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इनमें से किसे आंध्र भोज भी कहा जाता था? कृष्णदेव राय को, राजेंद्र चोल को, हरिहर बुक्का को या बुक्का को? तो इनमें से किसे आंध्र भोज कहा जाता था? तो ये कहा जाता था कृष्णदेव राय को। इसके बारे में देख लेते हैं। कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज, अभिनव भोज और आंध्र पितामह आदि की उपाधियां धारण की थी। तो आंध्र भोज किसे कहा जाता था? कृष्णदेव राय को कहा जाता था। आंसर हो जाएगा ए, कृष्णदेव राय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर किसके शासनकाल में निर्मित हुआ था? कृष्णदेव राय के शासनकाल में, देवराय प्रथम के शासनकाल में, देवराज द्वितीय के शासनकाल में या हरिहर प्रथम के शासनकाल में? तो विजयनगर का प्रसिद्ध हजारा मंदिर निर्मित हुआ था कृष्णदेव राय के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रसिद्ध विजयनगर शासक कृष्णदेव राय के अधीन किस साहित्य का स्वर्ण युग था? कोंकणी का, मलयालम का, तमिल का या तेलुगु का? तो कृष्णदेव राय के अधीन किस साहित्य का स्वर्ण युग था? तो ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ, ये तेलुगु साहित्य का स्वर्ण युग था। किसके शासनकाल में? कृष्णदेव राय के शासनकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वैदिक ग्रंथों के भाष्यकार सायण को आश्रय प्राप्त हुआ था। परमार राजाओं का, सातवाहन राजाओं का, विजयनगर राजाओं का या वाकाटक राजाओं का? तो वैदिक ग्रंथों के जो भाष्यकार थे सायण, उनको आश्रय प्राप्त हुआ था विजयनगर राजाओं का। आंसर हो जाएगा सी, विजयनगर राजाओं का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब्दुल रजाक विजयनगर आया था देवराय प्रथम के राज्यकाल में, देवराज द्वितीय के राज्यकाल में, कृष्णदेव राय के राज्यकाल में या वीर विजय के राज्यकाल में? तो अब्दुल रज्जाक विजयनगर आया था देवराज द्वितीय के राज्यकाल में। आंसर हो जाएगा बी, देवराज द्वितीय के राज्यकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? अधिशेष लगान, भू राजस्व, बंदरगाहों से आमदनी या मुद्रा प्रणाली। तो विजयनगर साम्राज्य की वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता थी भू राजस्व। इसके बारे में देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य में राजकीय आय का मुख्य स्रोत भू राजस्व था, जिसे शिष्ट कहा जाता था। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि शिष्ट किसे कहा जाता था? तो विजयनगर साम्राज्य में जो राजकीय आय का मुख्य स्रोत था भू राजस्व, उसे कहा जाता था शिष्ट।
भू राजस्व भूमि की उपज के आधार पर तय किया जाता था, सामान्यतः एक बटे तीन से एक बटे चार के बीच में होता था। तो वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो ये थी भू राजस्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तालीकोटा का युद्ध लड़ा गया था अकबर और मालवा के सुल्तान के बीच, विजयनगर और बहमनी राज्य के बीच, विजयनगर और बीजापुर, अहमदपुर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं के बीच या शेरशाह और हुमायूं के बीच। तो तालीकोटा का जो युद्ध था ये मैंने पहले ही बताया कि विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर तथा गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। जब राजा वोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक कौन था? Krishnadev Rai, सदाशिव, वेंकट द्वितीय या तिरुमल? तो जब राजा वोडियार ने मैसूर राज्य की स्थापना की तब विजयनगर साम्राज्य का शासक था वेंकट द्वितीय। याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा सी, वेंकट द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा? हरिहर प्रथम ने, बुक्का प्रथम ने या Krishnadev Rai ने या सालू नरसिंह ने? तो विजयनगर के किस शासक ने चीन के सम्राट के पास अपना राजदूत भेजा? तो ये भेजा था बुक्का प्रथम ने। याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा बी, बुक्का प्रथम। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान के खंडर विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? किस स्थान के खंडर विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं? अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा या हम्पी? तो जो हम्पी के खंडर हैं वो विजयनगर की प्राचीन राजधानी का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो आंसर हो जाएगा डी, हम्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर किसके सॉरी जिसके जिसके छप्पन स्तंभ संगीत में स्वर निकालते हैं कहाँ अवस्थित है? प्रसिद्ध विजय विट्ठल मंदिर जिसके छप्पन स्तंभ संगीत में स्वर निकालते हैं ये कहाँ अवस्थित है? बेलूर में, श्रीरंगम में, हम्पी में या अहमदनगर में? तो ये अवस्थित है हम्पी में। आंसर हो जाएगा सी, हम्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हरिहर एवं बुक्का ने जिस संत के प्रभाव में आकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी उसका नाम था माधव विद्यारण्य, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य या निम्बकाचार्य। तो ये मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि माधव विद्यारण्य जो एक संत थे उनके प्रभाव में आकर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी हरिहर एवं बुक्का दो भाइयों ने। याद रखेंगे, आंसर हो जाएगा ए, माधव विद्यारण्य। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। vijaynagar samrajya अपने चरमोत्कर्ष के लिए आभारी है Krishnadev Rai का, हरिहर एवं बुक्का का, बालाजी विश्वनाथ का या राजराज चोल का। तो विजयनगर साम्राज्य अपने चरमोत्कर्ष किसके शासनकाल में था? तो ये था Krishnadev Rai के शासनकाल में। आंसर हो जाएगा ए, Krishnadev Rai.
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस संगम वंश के शासन को प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता था? हरिहर द्वितीय के शासन को, देवराय प्रथम के शासन को, देवराय द्वितीय के शासन को या मल्लिकार्जुन के शासन को? तो किस संगम वंश के शासन को प्रौढ़ देवराय भी कहा जाता था? तो ये कहा जाता था देवराय द्वितीय के शासन को। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर के किस शासक की उपाधि गेज बेतेकर, गज बेतेकर थी? देवराय प्रथम की, देवराय द्वितीय की, कृष्णदेवराय की या इनमें से कोई नहीं? तो विजयनगर के किस शासक की उपाधि थी गज बेतेकर? तो ये थी देवराय द्वितीय की उपाधि। क्या? गज बेतेकर किसकी उपाधि थी ये? देवराय द्वितीय की। आंसर हो जाएगा बी, देवराय द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। विजयनगर साम्राज्य किस नदी के तट पर स्थित है? कावेरी नदी के, कृष्णा नदी के, तुंगभद्रा नदी के या गंगा नदी के? तो विजयनगर जो साम्राज्य है ये किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये है तुंगभद्रा नदी की। आंसर हो जाएगा सी, तुंगभद्रा। सो फ्रेंड्स, ये हमारा विजयनगर साम्राज्य का टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.